आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Dream11 me team kaise badle। अगर आपको लगता है ये प्लेयर नहीं चलेगा, आपको कहीं से जानकारी मिली, अगर टीम बदलना चाहते हैं तो कैसे बदल सकते हैं Dream11 में, आज की वीडियो में आपको वहीं बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कहते कहते मैं परेशान हो गया, आप लोग करते नहीं हैं। Dream11 को हमने क्लिक किया, जैसे हमने Dream11 पे क्लिक किया, अब यहाँ पे team kaise badalna, ठीक। अब यहाँ पे हम आ गए हैं। अब आप जिस भी मैच में खेल रहे हो, जिस भी मैच में आपने भाग लिया है, उस मैच पे आपको क्लिक कर देना। जैसे यहाँ पे कोलकाता रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में हमने भाग लिया, मैंने इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं आपको एक टीम दिखाई देगी, my team. ये आपकी टीम है, तो आपको अपनी टीम पे क्लिक कर देना। अगर अपनी टीम को आप बदलना चाहते हैं तब, अगर नहीं बदलना चाहते तो क्लिक करने कोई मतलब ही नहीं बनता ना। उसके बाद ऊपर देखेंगे पेंसिल का आइकन है, सिंपल से इस पेंसिल वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना। चलिए मैंने पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक कर दिया। जैसे मैंने पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक किया, अब मुझे यहाँ पे, यहाँ पे मुझे दिनेश कार्तिक को नहीं लेना है, तो मैं क्या करूँगा, इनको यहाँ से हटा दूंगा, ठीक। अब दिनेश कार्तिक हमारी टीम में नहीं है, यहाँ पे मैं गुरबाज को ले लेता हूँ, देख सकते हैं ये, ठीक। तो इसी प्रकार से जिसको आप नहीं लेना, जैसे यहाँ पे विराट कोहली को आप नहीं लेना चाहते, विराट कोहली के ऊपर से आपने माइनस के पॉइंट से हटा दिया। अब यहाँ पे किसी को भी ले सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पे इनको ले लिया। तो इस प्रकार से आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किसको हटाना चाहते हैं, किसको लेना चाहते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से टीम एडिट होती है। अब बॉलिंग में जैसे हार्दिक पटेल को यहाँ पे क्या है यार, ये हर्षल पटेल को यहाँ पे नहीं लेना, ठीक। तो सिंपल से मैंने हर्षल पटेल को यहाँ से हटा दिया। अब यहाँ पे मुझे इनको रखना है मोहम्मद सिराज को, तो मैंने यहाँ पे मोहम्मद सिराज को प्लस कर दिया, ठीक। इसी प्रकार से हम यहाँ पे आगे नेक्स्ट करेंगे। जैसे हमने नेक्स्ट किया, अब यहाँ से जिसको आप कैप्टन रखना चाहते हैं, आपने कैप्टन भी एडिट करना है। अब जिसको कैप्टन रखना चाहते हैं उस पर कैप्टन पे क्लिक करेंगे, उसको कैप्टन रख लेंगे, वाइस कैप्टन को रख लेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेव कर देंगे। अब ये आपकी टीम एडिट हो गई। दोस्तों कुछ इस प्रकार से Dream11 में आप अपनी टीम को एडिट कर सकते हैं। छोटी सी वीडियो थी, जानकारी आपको बहुत बढ़िया मिली। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।